सुप्रभात बच्चों, मैं Usha Rani, Hindi educator S R P P S online classes में आपका फिर से स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज हम करेंगे प्रत्यय उपसर्ग। हम अपने पिछली वीडियो में कर चुके हैं। शब्द निर्माण की श्रृंखला में हम कर रहे थे शब्दों का निर्माण। सबसे पहले हमने उपसर्ग के साथ शब्दों का निर्माण किया, आज हम करेंगे प्रत्ययों के साथ। तो प्रत्यय क्या है, देखिए नीचे दिए शब्दों को पढ़िए। दूध जमा वाला दूध वाला, ध्यान जमा पूर्वक ध्यानपूर्वक, सुंदर जमा ता सुंदरता, आनंद जमा इत आनंदित, चतुर जमा आई चतुराई और छात्र जमा आ छात्रा। तो इस प्रकार से जो ये हमारे मूल शब्द हैं, दूध, ध्यान, सुंदर, आनंद, चतुर और छात्र, इनमें हमने कुछ शब्दों का अलग से, शब्दांशों का अलग से जोड़ कर दिया है, तो हमें नए शब्द प्राप्त हुए हैं। तो इन्हीं शब्दांशों को जो शब्द निर्माण में हमारी सहायता करते हैं और शब्द के पीछे जोड़े जाते हैं, इन्हें हम कहते हैं प्रत्यय। उपरोक्त सभी प्रत्यय जोड़कर बनाए गए हैं। इसमें वाला, ता, आई, पूर्वक, इत, आ सभी क्या हैं, प्रत्यय हैं। तो कहने का अभिप्राय यह है कि वाला, ता, आई इन शब्दांशों का प्रयोग हम कभी भी अकेले नहीं करते हैं, इसलिए इनका कोई अर्थ भी नहीं होता, इसीलिए तो हम हमने अकेले प्रयोग नहीं करते हैं, इसीलिए हम इन्हें किसी मूल शब्द के साथ जोड़ते हैं। जैसे हमने यहाँ पर दिखाया है, देखिए तो यहाँ परिभाषा देखिए आप, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में और या कहें रचना में भी परिवर्तन लाते हैं, उन्हें प्रत्यय कहा जाता है। दोबारा देखिए, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ व रचना में परिवर्तन लाते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। आगे देखिए, प्रत्यय के कितने भेद हैं? प्रत्यय के दो भेद हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कौन से कौन से हैं? कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब ध्यान से देखिए, कृत प्रत्यय क्या है? जो प्रत्यय क्रिया के मूल धातु रूप में जुड़कर संज्ञा या विशेषणों की रचना करते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। कृत में जो क है, उससे आप, जैसे कृत का जो ये क है, इससे आप क्रिया लगा सकते हैं, यानी क्रिया में ये जोड़े जाते हैं। ठीक है, तो वे प्रत्यय जो क्रिया में जोड़े जाते हैं और संज्ञा और विशेषणों की रचना करते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहा जाता है। जैसे चित्र जमा कार, तो ये क्या बना? चित्रकार। जादू जमा गर, क्या बना? जादूगर। तो यहाँ चित्र के बाद कार तथा जादू के बाद गर प्रत्यय लगाने से नए शब्द की रचना हुई है। कृत प्रत्यय से मिलकर बनने वाले शब्द कर्ता या कार्य करने वाले का बोध कराते हैं। कुछ कृत प्रत्यय और उनसे नए बनने वाले शब्द आगे हम देखेंगे, जैसे आ, आ हमारा एक कृत प्रत्यय है। छात्र जमा आ, छात्रा, बाल जमा आ, बाला, ताल जमा आ, ताला। अक्कड़, भूल, जैसे मैंने आपको कहा था ना कि ये रचना में परिवर्तन लाते हैं तो रचना में परिवर्तन ये कैसे लेकर आएँगे? देखिए, जैसे हमारा शब्द तो है भूल, लेकिन जब हम इसमें अक्कड़ प्रत्यय जोड़ते हैं तो यह जो बड़े ऊ की मात्रा है, यह छोटे ऊ में बदल जाए, ठीक है? इसी तरह से शब्द की रचना में भी परिवर्तन होता है। इसी शब्द रचना के परिवर्तन की बात मैं कर रही थी। तो इसी प्रकार घूम जमा अक्कड़ में घुमक्कड़, ठीक है? तो आप इन बातों का ध्यान रखेंगे। गर, जादू जमा गर, जादूगर, और बाजी जमा गर, बाजीगर। इसके बाद देखिए, यहाँ इसमें छोटा सा एक चेंज हम ला सकते हैं, जैसे लू यहाँ पर प्रत्यय दिया गया है, जबकि लू कोई प्रत्यय नहीं होता, तो आप इसे आलू समझिए। आलू, छोटा ऊ, खाने वाला आलू नहीं, छोटा ऊ, आलू। तो दया जमा आलू से प्रत्यय बनता है दयालु और कृपालु, श्रद्धालु, ठीक है। आर, देखिए इसी परिवर्तन के बाद दोबारा मैं आपको बताती हूँ कि कर रही थी मैं। सोना जमा आर से जब हम क्या बनाते हैं, नया शब्द बनाते हैं, तो यह हमारा सोनार न बनकर क्या बनता है, सुनार बनता है, ठीक है। तो इसी शब्द रचना की बात मैं कर रही थी, रचना भी है और नया शब्द का निर्माण भी है, ठीक है। औना बिछ जमा औना बिछौना, खिल जमा औना खिलौना, बिल जमा औना बिलौना, ठीक है। आई पढ़ जमा आई पढ़ाई, लड़ाई, लिखाई, बुनाई, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं तद्धित प्रत्यय की। तद्धित प्रत्यय क्या है? जो शब्दांश, पहली बात हमेशा आप हमेशा यही याद रखेंगे, चाहे आप उपसर्ग की बात करें चाहे आप प्रत्यय की बात करें, हमेशा उसमें शब्दांश का प्रयोग जरूर करेंगे, क्योंकि ये शब्दांश ही होती हैं। तो जो शब्दांश संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण एवं अव्यय के अंत में लगाए जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तद्धित प्रत्यय कहा जाता है। जैसे गरम जमा ई, गरम यहाँ पर विशेषण है, ई लगा दिया हमने तो ये क्या बन गया? गर्मी। मित्र, मित्र जमा ता, क्या बना? मित्रता, ठीक है। आगे देखिए कुछ तद्धित प्रत्यय यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे आई, ऊंचा जमा ऊंचा जमा आई ऊंचाई। अब आप देखेंगे कि ये आई प्रत्यय जो है वो कृत प्रत्यय में भी है और वो तद्धित प्रत्यय में भी है। तो इस प्रकार से आप कैसे पता करेंगे कि इसे हम कृत प्रत्यय में गिनेंगे या तद्धित प्रत्यय में? देखिए जहाँ हमने ऊपर इस आई को प्रयोग किया था वह आया था पढ़, लिख, लड़ आदि क्रिया शब्दों के साथ। जब क्रिया शब्दों के साथ आएगा तो कृत प्रत्यय, और जब कभी किसी विशेषण के साथ आएगा तो वो बनेगा तद्धित प्रत्यय, ठीक है। इसके बाद और भी यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, जैसे एरा, मामा जमा एरा ममेरा, फूफा जमा एरा फुफेरा, सांप जमा एरा, आप इसे सांपेरा नहीं कहेंगे, क्या बनेगा? सपेरा। ठीक है, तो इसी प्रकार के और तद्धित प्रत्यय है ईला, आना, दान, आस, ई, इया, त्व या ता। ठीक है, जिससे क्या क्या बना है? हठीला, रंगीला, भड़कीला, दोस्ताना, मेहनताना, कूड़ादान, कलमदान, मिठास, खटास, गर्मी, बंगाली, गुड़िया, चूहिया आदि। अब आप समझ गए होंगे कि कौन सा कृत प्रत्यय है और कौन सा तद्धित प्रत्यय है। अब उपसर्ग और प्रत्यय में कुछ अंतर हैं जो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। पहली बात, दोनों शब्दांश होते हैं, ये तो इसकी समानता हो गई। दोनों ही स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं किए जाते हैं, ये भी इसकी समानता हो गई। लेकिन फिर भी दोनों में अंतर है। क्या? उपसर्ग पहले लगाए जाते हैं और प्रत्यय बाद में लगाए जाते हैं, जैसे अभि प्लस यान अभियान और चतुर जमा आई चतुराई। तो ये था आपका प्रत्यय भाग। उपसर्ग हम कर चुके थे, आज हमने किया प्रत्यय। तो आशा करती हूँ कि आपको प्रत्यय भाग अच्छी तरह से समझ आया होगा। Okay, bye bye.